नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। आज जो है एक छोटे से लेक्चर में, वीडियो में हम ये देखेंगे कि तीन डिजिट का जैसे मल्टीप्लिकेशन कैसे किया जाए। कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं कि बिना मल्टीप्लिकेशन तीन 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 डिजिट के रहते हैं, बिना किए आंसर तक नहीं पहुंचा जा सकता है। तो हम देखेंगे कितने कम समय में हम जो है तीन डिजिट के मल्टीप्लिकेशन कर पाएँ, ये आपके लिए सुलभ बनाया जाए। ठीक है, आइए, जैसा कि हमारा टॉपिक है, ये ट्रिक है थ्री डिजिट मल्टीप्लिकेशन का। पहली बात को एक बार समझिए, इस क्वेश्चन को हम समझाएँगे कैसे ये काम करता है, दूसरे को भी हम ही बताएँगे, तीसरे को भी मास्टर ही बताएगा। एक बार आप समझ जाइए, फिर आपको अप्लाई करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे इसके पहले सीखने से पहले एक चीज जान लीजिए कि एक इसमें ट्रिक क्या है कि एक सरल तरीका बनाने के लिए एक चीज नंबर बताया गया है कि two four six four two. ठीक है, हम बताते हैं ये नंबर कहाँ से आया, उससे आगे ये क्वेश्चन आप देखिए, इससे समझ जाएँगे आप ये नंबर कहाँ लिखा गया है। आप इसको याद रखें, ऐसा क्यों कहा जा रहा है। देखिए पहले क्या करना है, तीन डिजिट के मल्टीप्लिकेशन में, जैसे तीन डिजिट ऊपर है, तीन डिजिट नीचे है, इसको मल्टीप्लाई करना है तो क्या करें आप कि पहले इन दोनों नंबर को आप मल्टीप्लाई करें, मतलब सी और एफ, सी इंटू एफ, अब प्लस यहाँ जो है इसका मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब इसको ये दो डिजिट था, यही दो लिखा गया है, यहाँ से यहाँ इसको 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 मल्टीप्लाई करिए, कितना होगा, सी प्लस बी एफ। ठीक है, यहाँ पे ये मल्टीप्लिकेशन हो गया, यही चार लिखा गया है। अब छः क्या है, छः है आपका कि ए का गुणा एफ में ए एफ, सी का गुणा डी में प्लस सी डी और प्लस बी और ई का मल्टीप्लिकेशन, यही आपका लिखा गया है सिक्स। अब आगे आइए, आपका लिखा गया फोर, फोर क्या है तो बी ई और बी डी, बी ई यहाँ देखिए थोड़ा सा जगह कम पड़ रहा है, आप समझिएगा, B D plus A E. अब लास्ट में क्या दो क्यों लिखा गया है, ए और डी का मल्टीप्लिकेशन ए डी, ये है, इसी प्रोसेस से चलता है। अब इसको अप्लाई करेंगे इसमें, क्योंकि हमें नंबर ही ऐड करना है, ऐसे तो आएगा नहीं कि A B C D E F को ऐड करिए। ये आपका समझाने के लिए हुआ और ये बताया गया कि two four six four two आप याद रखिए, आपको पता चलेगा किसको किसको मल्टीप्लाई कैसे चलना है। आइए हम समझते हैं अब इसका मल्टीप्लिकेशन। यहाँ पहली बात तो इसका करिए, पाँच एक के पाँच, ठीक है, पाँच एक के पाँच हो गया। एक डिजिट में आया, दो डिजिट में होता तो क्या करते, उसको आगे वाले में जोड़ दिया जाता, लेकिन दो डिजिट में है नहीं तो इसी के नीचे लिख लो, नहीं तो कंफ्यूज हो सकते हो। यहाँ जो है पाँच एक के पाँच। अब आगे मैंने क्या बताया कि इसका इसका मल्टीप्लिकेशन करिए और जोड़ दीजिए, उसके बाद यहाँ लिखिए पाँच दूनी दस, और दो एक के दो, आपका कितना आ गया, बारह आ गया। बारह का दो यहाँ लिख लीजिए, एक आप जो है आगे जोड़ेंगे, ये हासिल है, ठीक है। अब आइए यहाँ पे इसका इसका छः डिजिट का, कैसे छः, तीन का करना है और पाँच का, तो यहाँ जो है आपका एक जो है ऐड करना, वो आप ध्यान रखेंगे। आइए पाँच तिहाई पंद्रह सबको ऐड करना है, पाँच तिहाई पंद्रह और एक एक के एक और दो दूनी चार, पंद्रह चार उन्नीस और एक बीस, लेकिन एक हमें जोड़ना था, इसका बारह था, तो यहाँ हो जाएगा इक्कीस, ट्वेंटी वन। मैं आपको लिख के इसलिए समझा रहा हूँ कि एक बार में आप क्लियर हो जाएं। यहाँ पे आ गया आपका वन, आपका हासिल कितना आया, दो आया, दो जो आगे जाके हमें दो जोड़ना है। आइए अब हो गया आपका छह डिजिट का। अब आइए चार पे, चार क्या कहता है कि इसका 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 मल्टीप्लाई यहाँ यहाँ देख लीजिए, तीन दूनी छः और दो एक के दो और दो इसका हासिल हमारा है, तो छः चार दस, ठीक है। यहाँ जीरो आ गया। अब क्या दो, दो कौन से, ये और ये, तीन एक के तीन और ये चार, ये आपका आ गया चालीस हजार एक सौ पच्चीस। आप यहाँ तक बात समझ गए होंगे। आइए इसी तरह के एक क्वेश्चन और है आपका यहाँ पे, यहाँ पे आइए कि जैसे कि एक तीन डिजिट हो और एक दो डिजिट हो। अब कह रहा है कि बच्चा कैसे किया जाए, तो इसमें भी कुछ नहीं है, तीन डिजिट नहीं है तो हम तीन डिजिट बना लेंगे, यहाँ जीरो ऐड कर दें, कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। सेम रूल यहाँ भी लगाइए। यहाँ क्या होगा, पाँच चौका बीस, दो ऐड करना है। अब यहाँ पे आइए, चार एक के चार और पाँच पंद्रह, पंद्रह लिखिए और चार एक के चार, पंद्रह चार कितना हो उन्नीस, और दो और ऐड करना था इक्कीस, हमारे पास दो अभी शेष हैं, ठीक है। अब आपका क्या चार तक हो गया, अब छः पे आएंगे, इसका इसका मल्टीप्लाई करिए कितना होगा, छः चौक चौबीस, इसका और इसका छः चौक चौबीस, यहाँ से यहाँ जीरो हो जाएगा और यहाँ पे पाँच गुणे जीरो जीरो और तीन एक के तीन, आपका कितना आ गया सत्ताईस, सत्ताईस में दो और जोड़ दीजिए कितना हो गया उनतीस, हमारे पास दो फिर शेष है। अब इसका इसमें इसका इसमें छः दूनी बारह छत्तीस अट्ठारह हो गया आपका और जीरो तो जीरो ही हो जाएगा, अट्ठारह और दो एक अट्ठारह और दो बीस, हमारा आ गया बीस हजार नौ सौ दस। अब आपको तीन डिजिट के अंक में मल्टीप्लिकेशन में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, हम ऐसी आशा कर सकते हैं। एक बार वीडियो कम समझ में आया तो एक बार और देख लीजिए, आप जो है मास्टर हो जाएंगे इस चीज़ के। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद।